हेलो फ्रिंग्स आज हम सेखेंगे एक्सल एक्सल के फोल्स क्लास फोर बिगनर्स ठीक है तो एक्सल स्टार्ट कैसे करने गाइस स्टार्ट में पर जाएंगे और प्रोग्स पर जाएंगे और यहां से ऑप्शन यूज करेंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो भी आप यहां से यूज करेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सल 2010 अगर हम शॉटकट में यूज करते हैं तो उसके लिए क्या करना होते हैं कि हम अपने कीवोड से विंडू प्लेस आंट प्रेस करेंगे और यहां पर टाइप करेंगे एक्सल एंटर खोड़ता है एक्सल क्या होता है यह हमारा इस प्रोग्राम होता है इसे बोलते हैं जिसे हम एक्सल में दो चीजों पर वर्क करते हैं वाग्बुक और वोग्षिक वोग्बुक वो होता है कि जिसमें हमारे बहुत साइब शीट का कलेक्शन होते हैं और हम उसमें information को जा सरे लगें और मैक्सिमम इसके अलावा चुल एक फाइल है दूसर पच्छाट ले सकते हैं तो 255 इंसे लिए सकती है और टाइस क्वार के चाहिए पर काम करूं के कहा है धिकले लिए चोने सब्सक्राइब बना रहे हैं और इसे हम इसके लिए हम पड़ते हैं कि रोज क्या होता है यह इसे हम यह प्रोजब रोज वोते हैं नमबर फॉर्म जाए जैसे में चेक और जाते हूं तो इसमें एक शीट में 10,48,576 होते हैं आप कंट्रोल के साथ डाउन एरो की उसकी तो देखें लास पर आगे 10,48,576 है वापिस आप अपने फॉर्स सेल पर जाना चाहते हैं तो गट्रोल के साथ अप यूज के तो फॉर्स पर आजएंगे ऐसे गईस जो वर्टिकल होते हैं हमारा इसे हम बोलते कॉलम पर विख़ें ऑलफवेर्फवेट पर जैसे यह ए कॉलम हैं मीकॉलम सी कोलम दी कॉलम ऐसे 1384 होते हैं आप कंट्रोल के सांथ राइट एड़ उस कीजिए तो लास्ट हमारा जो कॉल्म नंबर्स होता है एक सब्सक्राइब जो टोटल होता है हमारा 16,384 गैस यह एक शीट में होते हैं कंट्रोल के सांथ लेट यूज करेंगे तो फिर आप फोस्ट कॉलम पे आजाते हैं और जितने हम देख रहे हैं जितने इंबॉक्स जो निज़र आ रहे हो हमारा सेल कहलाते हैं ठेक है तो सेल क्या होता है दोनों का इंटर्सेक्शन पार्ट होता है जो एक कॉलम पे पर परफेंड़िद ? अर एक यहां रखती हो तो हमारे कैएच कॉलम है और प् फोल हुए तो हमारे यह एच फोर सेल हो गया है तो यए यह हैं तो यहां जितने भी फॉर्मला लगाते हैं जो भी हम फॉर्मला फॉंक्शन पर होता है और हम उनको जो अप्लाई करते हैं वह सेल एड्रेस की विसिस पर करते हैं जहां पर हमने अपने यहां पर कोई नंबर लीना चाहते हैं जैसे मैं 50 65 लिया एंटर तो फूरी अप्लाई नहीं हो लेकिन अगर मैं इन को टोटल करना चाहते हैं तो हम एक्वल टो पहले लगाते हैं यानी फॉर्मला के लिए हमारे एक्सल में एक्वल टो मॉस्ट है अब मैं यहां पर देखें 50 प्लस 65 लिक एंटर कर दोंगी तो देखें दोनों का कंबाइन टोटल हो चुका है ऐसे माइनस भी कर से तो एक्व सम प्रोड़क्ट कि हमें सम क्या करना है जिससे सब्सक्राइब यहां पर कुछ नंबर्स ले लिया ठीक है जिसे मैंने कि तीन नंबर्स लेए तीनों को टोटल एक साथ करना है तो हम यूज करते हैं सम यह फंक्शन है गाइस तो देखें यहां पर नीचे शू कर रहा है आप सेल का रेंज लेंगे उन ही का टोटल करेगा फिर आम प्रैकेट ओन कीजिए तो देखें आमें नंबर वन नंबर टू नंबर तरी ऐसी आप एक साथ 255 सेल्स तक आपको टोटल कर सकते हैं तो देखें गाइस अगर मैं इसका एड्रेस लो तो इसका अड्रेस कहा है हमा यहां बिट हो गया है ब्लू सिम्बल आ गया आकर इक मैं लास तक ले जाना चाहते हो एक एक करके दूर्स करके किया आप स्के साथ कॉलन रिंस केजिए डाट जहां पर सेमीकोलन होता है उसे को सिप्सप्ल कंड़ होता हैं तो आप लेते हैं यानि ऐस प्लोज करेंगे और टोटल आगया तो इसे हम बोलते हैं function कि पहले से function मना है sum sum क्या करता है total करता है तो यह था formula and function formula जो होता है हम एक लगा कोई भी number plus minus कर सकते हैं और function जो होता है वो एक हमें function देना परते हैं जैसे sum लिखा मैंने ऐसी multiply करते हैं तो उसके लिए product करते हैं तो इसे next class में हम सीखेंगे कि हमें formula कैसे बनाना या functions हम कैसे वो करते हैं अगर अभी तक आपने चैनल like and subscribe है तो प्लीज उसे कर दें अब इस वीडियो से रिलीट है आपको कोई भी डाउट हो कोई सोजाओ हो तो मुझे comment box में जरोड लेकिए okay guys thanks for watching